मामला जन्पद बलरामपुर विधान सभात उल्चिपूर ग्राम पंच्छायत लालपूर लेबडी का है जहां पर ग्रामिडों ने बिजली विभाग के खिलाफ उग्रप्रदर्शन किया आपको बता दे ग्रामिडों ने बताया कि बिजली विभाग के कर्मी अपने मर्जी से बिजली का बिल बना कर देते हैं और हम लोगों ने जो पैसे जमा करने के लिए दिये थे उसका ना तो कोई रसीद मिली है तब से अभी तक लाइट लगी है अभी तक कोई बिल दिया गय आज पहली बार जब हमारा इतना ज्यादा बिल आया तो हम लोगों ने बिजली विभाग के लाइन मैन दुर्गेश तिवारी से पूछा कि हमने जो बिल जमा करने के लिए पैसे दिये थे उसका क्या हुआ तो उन्होंने बताया कि कौन सा पैसा कब दिया था ऐसा कहकर कनेक सत्यदेव 24,000 रुपे आवध राम यादव का 77,141 रुपे का बिल बना कर उनको थमा दिया ग्रामिडों ने बताया कि हम किसनान आदमी इतने पैसे कहां से ले कर आएंगे और इससे पहले हम लोगों को कभी कोई बिल नहीं दिया गया है पर लोग रहते हैं अब मैं उनको नहीं जाना रहा है और बिना बताये भी आपने पहले कभी घमा किया है पैसा आता है घर पे लेकर जाता है कि कि पहले दो जार रुपे दिये कि उसका रसीद आपको मिला है हम तो घर पर रहते नहीं है तो अलग करते हैं घर पर कोई रसीद दिया नहीं है तो हमाचानक आज पहुंचे तो देख अपने किसी को बताया था इससे पहले ने किसी को नहीं बिया है आप बिजली जमा करें का बिखवाई हम दे रहे हैं पैसा किकने का बिजली बिला आया अपका अभी हमारा जो है 12670 रुपे पार आदर 670 रुप है और लगबग हम 10,000 से उपर उपर जमा करें तो पहले कभी आपको बिल मिला है नहीं पुछ ने कि पहले पहली बार बिल है और आपने पैसा उनको दिया जमा करने के लिए उससे पहले ले जा चुका है वह पहली बार पैसा लेकिन उसके पहले उसने देखते रहे डीवी भारती समचार नजर हर खबर पर